अम्हालीकूम। मैं हूँ उबद रह्मान और आप देख रहे हैं चैनल टाविश्था सुच्छियासी। क्या आप किसी से सच्चे दिन से महबबत करते हैं। क्या आप चाहते हैं वो भी आपसे उतनी महबबत करें। क्या आप उनको अपने इस्क में दिवाना करना चाहते हैं क्या आप चाहते हैं वो अपना पुरा ध्यान और तवज्ज़ से और सिर्फ आपको दे अगर आप यह सब चाहते हैं तो आखिर तक पूरी वीडियो देखें चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकन को प्रिस कर दें वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेर करना न भूलें अगर आपने यह सब कर लिया है तो इतना कर लेने के बाद सभी को इस नक्स को बनाने की इजाज़त मेरी तरफ से पूरी है अगर कोई सक्स किसी को अपना फर्माबया बनाना चाहता है हमेशा के लिए यानि सिर्द निकाह की नियत रखता है या फिर मिया बीबी की महबत को मद्बूत करना चाहता है ये नक्स हब के लिए बहुत आसान और जलानी तावीज है इस महबत में लोग गलत बाबा और रोज़ाओं के चक्र में पढ़कर अपनी जिन्दगी बरबाद करने वाले अपनी जिन्दगी और पैसा मेहनत और हर चीज बरबाद कर देते हैं इसे यूँ बरबाद न करें ये बहुत मेहनत और मुश्किलों से आता है महबूब कितना भी धवल्डी हो जिद्धी हो उसे वफादार बनाने के लिए इस तिलिस्म को मेरे कहने पर जरूर लिखे मैं इस नक्ष की फोटोकार्टी के लिए कह दूँ इसका असर बहुत कम हो जाएगा महबूब को नर्म दिल करने में ये तुरंट काम करता है अगर आप इसे नेक दिल और पाक काम के लिए लिखेंगे तो आप जरूर कैम्याब हो जाएगे इंशाला आईए नक्ष का तरीका जान लेते हैं जुम्ह की नमाज मुकमल पढ़ लेने के बाद इस नक्ष को जुम्ह की नमाज के बाद से मगरिब की नमाज से पहले यानि जुम्ह और मगरिब के बीच के वक्त में इस तावीच को लिखना है अगर पाक है तो ठीक है नहीं तो पाक हो जाएं गुसल करने गुसल करने के बाद उजू बना ले पाक साफ और बेहतर कपले पहले खुश्पू लगा ले पाक साफ कागज और कलम ले ले और अच्छे तरीके से नक्स महुबब लिखे ध्यान रहे नक्स लिखते हैं कि आपका ध्यान महभूब की महुबब पर रहे और अल्ला का खयाल दिल में रखे इस नक्स को हिफाजस से मुझळमा कर ले और अपने दिल के पास रखे अगर आप टाइलेट या किसी नापाक जगा पर जाते हैं तो इस तावीज को कहीं हिफाजस से रखकर ही जाएं और वापस अकर फिर अपने पास रख ले इस तावीश को लिखने वाले की हसरत चन दिनों में पूरी हो जाती है लेकिन 40 रोज इसकी म्याद है आगर आपका मकसद जायज है और 40 दिन से पहले पूरा हो जाता है तो इस तावीश को किसी पाग जगा पर या नदी वगरा में इसे बहा दे शिर्क के खयाल से ये नक्स न करें क्योंकि अल्ला की जात के सिवा कोई और जात नहीं जो किसी की मदद कर सके ये अल्ला से मांगी जाने वाली एक दुआ होती है अगर आप शिर्क के खयाल से इसे कर रहे हैं तो आप इसे बिलकुल ना करें अल्ला के शिवा कोई देने वाला नहीं है आप अल्ला की जात पर भरोसा रखें इंशालला इस दुआ से अल्ला तबरक ताला आपकी हर तमन्ना हर जाय तमन्ना को पूरे करेगा आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में इंशालला तब तक के लिए अल्ला हफीज दूआ की दर्खास्त के साथ